एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं विष दिया और बिसनी हो गई। मतलब जहर दिया पर सामने वाला मरा तो नहीं, पर जहरीला जरूर बन गया। वैसा ही कुछ हुआ है। नाटो को अचानक से वेगनआर ग्रुप ने क्यों डराना शुरू कर दिया है और नाटो की सेना इकट्ठा हो रही है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं मोसाद ने तो सारे कारनामों को फीका कर दिया है। ईरान के अंदर घुसकर कुछ ऐसा किया है। और जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा था तो वहीं ईरान ने आखिर भारत के लिए जहाज क्यों रोक दिए हैं, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। रूस में पुतिन का तख्ता पलट तो नहीं हुआ, लेकिन वैगनार की प्राइवेट सेना और उसका चीफ येवगिनी प्रिगोजिन बेलारूस पहुंच चुका है। और जो ताजा सैटेलाइट की तस्वीरें आ रही है ना, उसने हड़कंप मचा दिया है नाटो के अंदर। बेलारूस के अलेक्जेंडर लुकाशेंको, इन्होंने वेगनआर ग्रुप को न्योता दिया कि वो उनके देश में आकर रहे, उसके बदले में उन्हें रूस में तख्ता पलट को रोकना होगा। वैगनार को पुतिन सरकार ने भी माफ कर दिया है। हालांकि अब ये कहा जा रहा है कि यूक्रेन में वैगनार समूह को लड़ने नहीं दिया जाएगा। पुतिन ने अपने ऐलान में कहा है कि वैगनार के लड़ाके स्वतंत्र हैं, या तो वो बेलारूस चले जाएं या रूसी सेना में शामिल हो जाएं या फिर घर चले जाएं। वहीं वैगनार के चीफ प्रिगोजिन ने कहा कि मैंने तो सिर्फ सेना और रक्षा मंत्री के लिए ये बगावत की थी, पुतिन से मेरा कोई दुश्मनी नहीं है। बेलारूस के तानाशाह ने कहा था प्रिगोजिन को कि तुम वहां चलो, वहां पर एक खाली पड़ा मिलिट्री बेस है, वहीं पर बाड़ लगी हुई है, सब कुछ मौजूद है, तुम अपना टेंट लगा लेना। और हुआ भी कुछ वैसा ही। बेलारूस पहुंचने लगे वैगनार लड़ाके और ये जमा होने लगे। अब आपको बता दें, जहां वैगनार लड़ाके जमा हो रहे हैं वहां से नाटो देशों की धुकधुकी बढ़ गई है। बेलारूस की राजधानी मिन्स्क के दक्षिण पूर्व में एक नया सैन्य अड्डा बनाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि जो सैटेलाइट तस्वीरें हैं वो बता रही हैं चौदह जून तक जो जमीन खाली थी वहां पर काफी तेजी से नए मकान बनाए जा रहे हैं। अफ्रीका से सीरिया तक कोहराम मचाने वाले वैगनार के पच्चीस हजार लड़ाकू अब ये बगल में पहुंच गए हैं, खास तौर पर नाटो देश के। सबसे पहला डर एस्टोनिया को शुरू हो गया है। एस्टोनिया ने कहना शुरू कर दिया है कि पोलैंड और हमारे यहाँ अगले महीने वार्षिक बैठक होने जा रही है और हमारे लिए सबसे बड़ा खतरा है कि बेलारूस पर हम भरोसा नहीं कर सकते हैं। बेलारूस पुतिन से भी ज्यादा खतरनाक है। नाटो ने कहा है जी नहीं, हम एकदम से तैयार हैं, अगर यहाँ पर वैगनार आता है तो हम उसको समाप्त कर देंगे। वैसे आपको बता दें, लिथुआनिया भी डर रहा है। लिथुआनिया को भी लग रहा है कि अब पूर्वी मोर्चे में सबसे बड़ा खतरा वेगनआर ग्रुप हो गया है। खैर, ये तो होना ही था, जहाँ भी जाएंगे ये वहाँ पर कुछ न कुछ समस्याएं खड़ी करेंगे ही। पर इन सब के बीच में कुछ ऐसा हो गया है जिसकी उम्मीद किसी ने नहीं की होगी। ईरान अपने आप को ये कहता है कि हम इतने मजबूत हो चुके हैं कि हम अमेरिका को तबाह कर सकते हैं, इजराइल को मिनटों में बर्बाद कर सकते हैं। हाल ही में परेड डे पे ईरान ने बड़ी बड़ी लंबी लंबी मिसाइलों को भी दिखाया और अपने यूएवी के जखीरे को भी दिखाया। लेकिन ईरान के अंदर घुसकर कई बार मोसाद ने ऐसे एक्शन कर दिए हैं जिसकी उम्मीद दुनिया ने नहीं की थी, जैसे कि ईरान के परमाणु संयंत्र पर सबसे बड़ा हमला। वैसे इजराइल अभी तक नहीं मानता है, पर ईरान के ही परमाणु वैज्ञानिकों को मिलाकर उसके ही देश में कांड कर दिया, पूरा परमाणु संयंत्र बर्बाद कर दिया और बर्बाद करने के बाद वहां से परमाणु वैज्ञानिकों को सुरक्षित भी निकाल लिया। जो मिल चुके थे इजराइल से उनको सुरक्षा भी दे दी। ऐसा जल्दी कोई नहीं कर पाता है। ऐसा होता कि उन्हें मिला तो लिया, पैसे तो दे दिए, पर उन्हें बाद में मरने के लिए छोड़ देते। पर इजराइल ने उस समय भी ऐसा नहीं किया था। इजराइल ने उन लोगों को बचाया था। अभी अभी तो ऐसा हो गया है, लगता है जैसे ईरान पूरी तरीके से अंदर से टूट गया है, वैसा साफ-साफ दिख रहा है। मोसाद को एक इन्फॉर्मेशन मिलती है कि साइप्रस में यहूदियों के खिलाफ एक बड़ा हमला होने वाला है और ये हमला होगा ईरान की तरफ से और उसका मास्टरमाइंड ईरान के अंदर है। ईरान के अंदर बैठा यूसेफ शाहबाजी अब्बास सलीलू, ये जो मास्टरमाइंड था, ये साइप्रस के अंदर घुसकर हमला करने वाला था यहूदियों के ऊपर। मोसाद को जैसे ही इंफॉर्मेशन मिलती है, मोसाद सोचिए बॉर्डर छोड़कर ईरान के अंदर घुस जाता है और ईरान के अंदर घुसकर इस आतंकी सेल के मास्टरमाइंड को पकड़ लेता है और पकड़कर उसे उठा लेता है, उसका अपहरण कर लेता है। उसके बाद इससे जब पूछा जाता है तो ये बताता है कि जी हाँ, हम साइप्रस में हमला करने वाले थे। इसने ये भी साफ किया कि इसके सदस्यों को निर्देश और हथियार मिले थे ईरान की आर्मी रिवोल्यूशनरी गार्ड की तरफ से। इसके बाद इसने तो पूरा पत्ता ही खोल कर रख दिया, कौन-कौन अधिकारी हैं, कहां-कहां के अधिकारी हैं, इन सब को सामने रख दिया। बताया जाता है कि बड़ा प्लान बना था, प्लान बना था कि साइप्रस में यहूदियों पर एक बड़ा हमला होगा, खास तौर पर जो व्यापारी हैं, इजरायली व्यापारी, उन पर ये हमला होगा। खैर, इजराइल ने सारी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद साइप्रस को बताया और साइप्रस ने धड़ाधड़ उन आतंकियों को पकड़ना शुरू कर दिया। मोसाद जिस तरीके से काम करती है, ये एकदम दुनिया को अचंभित करने वाली है कि किसी देश में घुसकर वहाँ के मास्टरमाइंड का ही अपहरण कर लेना, इससे बड़ा साहस कुछ नहीं होता है। खैर, इससे ईरान की भी पोल खुलती है कि ईरान के अंदर कुछ भी नहीं बचा हुआ है। अंदर से ईरान खोखला है, बाहर भले कुछ भी कहे। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं ईरान ने एक बड़ा एक्शन ले लिया है। क्या भारत को अपने पाले में लाने के लिए या भारत को सबक सिखाने के लिए, आखिर मामला क्या है? तो आपको बता दें, एक समय था जब भारत और ईरान के बीच व्यापार बहुत अच्छा चलता था। ईरान से भारत और भारत से ईरान की तरफ, जहां हम तेल खरीदा करते थे तो वहीं हम बासमती चावल बेचा करते थे, चाय बेचा करते थे, चीनी बेचा करते थे, दवाइयाँ बेचा करते थे। 2014-2015 हम दूसरे सबसे बड़े बासमती चावल बेचने वाले देश थे ईरान को। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन Trump के प्रतिबंधों के बाद हमें भी बंद करना पड़ा व्यापार ईरान से। उसके बाद ईरान ने कई बार भारत को तेल का व्यापार फिर से शुरू करने के लिए कहा, लेकिन भारत ने अभी तक ईरान के साथ कोई व्यापार शुरू नहीं किया है, जबकि रूस के साथ तेल का व्यापार कर रहा है। अब ऐसे में ईरान ने बासमती चावल की खरीद अब पाकिस्तान से शुरू कर दी है, न कि भारत से। और ये एक भारत के लिए बड़ा झटका है, क्योंकि एक तो ईरान पास में ही था, ईरान पे ट्रांसपोर्ट पे पैसे खर्च कम करने पड़ते थे और दूसरा फायदा भी होता था। पर अभी यही दिख रहा है कि यहाँ पाकिस्तान को जीत मिल रही है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।